Hello students, welcome to IGNOU buddy. तो देखिए, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं आपके IGNOU term end exam result के लिए। तो देखिए, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका कि जून 2023 का जो रिजल्ट है वो अभी तक अपडेट नहीं हुआ है, और बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई किया था और उन स्टूडेंट्स का भी जो रिजल्ट है रीवैल्यूएशन का वो भी IGNOU की तरफ से अपडेट नहीं किया गया है। तो देखिए, IGNOU में जब आपका रिजल्ट अपडेट होता है तो सबसे पहले यहाँ पर आपको पोर्टल पर ही यहाँ पर शो होता है। तो यहाँ जो पोर्टल है यहाँ पर कभी-कभी जो टेक्निकल प्रॉब्लम्स होती हैं उसकी वजह से शायद आपका रिजल्ट कभी-कभी यहाँ पर शो नहीं होता है। वो टेक्निकल प्रॉब्लम किसी भी कारण से हो सकती है, या तो वेबसाइट में प्रॉब्लम है या फिर बहुत सारे स्टूडेंट जब एक साथ रिजल्ट चेक करते हैं तो सर्वर डाउन होने के कारण से पोर्टल ठीक से काम नहीं करता है। तो इस तरह की प्रॉब्लम अक्सर IGNOU के पोर्टल में, खासतौर से रिजल्ट पोर्टल में और रिवैल्यूएशन के रिजल्ट पोर्टल में हो जाती है। तो देखिए, IGNOU में कई बार ऐसा हुआ है कि स्टूडेंट्स का जो रिजल्ट है वो पोर्टल में अपडेट नहीं हुआ है और उसकी बजाय उनका जो डायरेक्टली रिजल्ट है वो उनके ग्रेड कार्ड में अपडेट हो जाता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि देखिए, टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से यहाँ पर आपका रिजल्ट शो नहीं हुआ, लेकिन दो से तीन दिन बाद जो आपके मार्क्स हैं वो आपके ग्रेड कार्ड में अपडेट हो जाते हैं। तो फिर उस वजह से जो आपका रिजल्ट है वो यहाँ पर शो नहीं हो रहा और आपको लग रहा है कि आपका रिजल्ट आया नहीं है। तो इसीलिए आपको अपना ग्रेड कार्ड भी ज़रूर चेक करना है। तो ऐसे स्टूडेंट जो बहुत टाइम से जिनका जो रिजल्ट है वो पेंडिंग है, वो स्टूडेंट्स को अपना ग्रेड कार्ड भी ज़रूर चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी यहाँ पर प्रॉब्लम हो जाती है और आपका जो मार्क्स है वो आपके ग्रेड कार्ड में अपडेट हो जाता है और आपको लगता है कि आपका रिजल्ट नहीं आया है। तो इसीलिए बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनका रिजल्ट अभी तक अपडेट नहीं हुआ है और IGNOU में मेरे ख्याल से मैक्सिमम स्टूडेंट्स का जो रिजल्ट है वो अपडेट हो चुका है, क्योंकि दिसंबर, एक दिसंबर 21 को जो रिजल्ट अपडेट आया था उसमें काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का जो रिजल्ट है वो अपडेट किया गया है। तो आप भी अपना रिजल्ट अपने ग्रेड कार्ड में ही चेक कर लेना, क्योंकि अगर यहाँ पर शो नहीं होता है तो ग्रेड कार्ड में आपके मार्क्स अगर अपडेट हो गए होंगे तो वो ऐड हो जाएंगे। तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है IGNOU में कि स्टूडेंट्स केवल पोर्टल पर ही चेक करते हैं, फिर उनके मार्क्स वैसे अपडेट हो जाते हैं लेकिन पोर्टल पर शो नहीं होता है तो उनको लगता है कि उनके मार्क्स अपडेट नहीं हुए हैं। तो ये प्रॉब्लम के बारे में मुझे आपको आज की वीडियो में बताना था। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और IGNOU से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thank you for watching this video. Thank you so much.